दोस्तों, Tips for Successful Business के इस एपिसोड को शुरू करने से पहले मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूं, सच्ची। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं मुकेश मोहन गुप्ता और जैसे मैंने आपको बताया था कि हमने ये एक सीरीज शुरू की है जिसमें हम आपको टिप्स दे रहे हैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पर मैं कि आप अगर एक Successful Business चलाना चाहते हैं तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया है कि ये जो स्टोरी है मैं आपको बताता हूं कि दो दोस्त थे, उन्होंने पार्टनरशिप में एक बिजनेस शुरू किया। एक दोस्त जहां पर वो कंपनी थी उसके पास में रहते थे, एक छोटे उसकी कॉलोनी थी वहां पर, और जो दूसरे पार्टनर हैं वो काफ़ी दूर वहां से रहते थे। तो उन दोनों ने ये डिसाइड किया कि चलो भाई एक काम करते हैं, ये जो पास वाले जो पार्टनर हैं उनको तो क्योंकि छोटी-छोटी गलियों से आना पड़ता है, पास में रहते हैं, तो वो एक स्कूटर ले लेते हैं कंपनी के खर्चे पर। और जो पार्टनर जो दूर रहते हैं उनको क्योंकि स्कूटर पर आना थोड़ा रिस्की रहेगा तो वो एक गाड़ी ले लेते हैं कंपनी की कॉस्ट पर। तो कंपनी ने खरीदी एक गाड़ी और कंपनी ने खरीदा एक स्कूटर। एक पार्टनर के पास गाड़ी और एक पार्टनर के पास स्कूटर। तो अब दोस्तों ये कंपनी और ये पार्टनरशिप काफ़ी दिन तक सक्सेसफुली चलती रही, लेकिन दोस्तों धीरे-धीरे उनमें किसी ना किसी बात के ऊपर डिफरेंसेस आने लगे। और जब दोस्तों डिफरेंसेस के ऊपर बैठकर उनमें बात हुई कि हम कैसे अलग होंगे, तो दोस्तों जो डिस्कशन का मैटर आया वो ये आया कि एक पार्टनर बीड़ी पीता था और एक पार्टनर सिगरेट पीता था। यानी ये हुआ, ये तक डिस्कस हुआ कि भैया जो तुम्हारी बीड़ी की कॉस्ट है वो दो रुपये रोज है और जिनकी सिगरेट की कॉस्ट है वो सब क्योंकि कंपनी में डेबिट हो रही थी वो सौ रुपये रोज है। दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है कि किसी भी पार्टनरशिप में हमारी जो क्लैरिटी है टर्म्स की वो बहुत ज़रूरी है, अन्यथा ये होगा कि एक बार ये भी हो सकता है कि एक की कॉस्ट, एक पार्टनर के लिए गाड़ी की कॉस्ट कंपनी बियर कर रही है, उसका पेट्रोल गाड़ी का भी कंपनी बियर कर रही है, और दूसरा पार्टनर स्कूटर पर चल रहा है, उसकी कॉस्ट स्कूटर की कंपनी ने बियर करी, उसका पेट्रोल का जो खर्चा है वो भी कंपनी बियर कर रही है। आप अनुमान लगाइए कितना डिफरेंस था, लेकिन जब तक चल रहा था तब तक ठीक, और जब डिफरेंस क्रिएट हुआ तो बीड़ी और सिगरेट की कॉस्ट के ऊपर भी झगड़े हुए। दोस्तों आज की जो मेरी ये टिप है वो यही है कि जब आप कोई अपना बिजनेस शुरू करें और आप ये समझें या ये डिसाइड करें कि आपको वो पार्टनरशिप में करना है अपने किसी रिलेटिव के साथ या आपको पार्टनरशिप में करना है अपने किसी दोस्त के साथ। और दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है जब हम कोई बिजनेस शुरू करने की सोचते हैं तो हम किसी से भी डिस्कस कर लेते हैं जो हमारा कोई जानने वाला हो नेचुरली, और हम उनसे कहते हैं कि यार ये मैं बिजनेस शुरू कर रहा हूं, आओ मेरे साथ बनोगे पार्टनर। और कई बार ऐसा होता है कि दोस्ती में या वो भी कोई बिजनेस ढूंढ रहे हैं और वो कहते हैं कि चलो यार बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं, और बिजनेस शुरू कर दिया जाता है। और जो टर्म्स कंडीशंस हैं उस पार्टनरशिप की, वो बहुत डिटेल में डिस्कस नहीं करते। कई बार हम इसलिए डिस्कस नहीं करते कि हम एक दूसरे की शर्मा शर्मी में रह जाते हैं। कई बार हम सोचते हैं कि चलो शुरू करते हैं, बाद में डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों आज की जो मेरी ये टिप है वो आपको यही है कि जब भी आप अपना कोई बिजनेस पार्टनरशिप में शुरू करें, यानी चाहे आप पार्टनर्स हो या डायरेक्टर्स हो, यानी दो तीन चार डायरेक्टर्स मिल जाएं और वो साथ में मिलके कोई कंपनी, यानी कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी तरह का हो, लेकिन अगर आप दो तीन लोग मिलकर या उससे ज़्यादा लोग मिलकर अगर आपस में एक पार्टनरशिप या कंपनी बनाकर बिजनेस कर रहे हैं, तो दोस्तों जो आपकी टर्म्स हैं बिजनेस की लॉन्ग टर्म में, क्योंकि दोस्तों ये जो आप बिजनेस कर रहे हैं ये एक दो साल के लिए नहीं कर रहे हैं, ये आप कर रहे हैं अपनी पूरी लाइफ के लिए। और फिर आप कर रहे हैं कि जो आपकी जो नई जनरेशन आएगी वो भी इसको टेक ओवर कर ले, इसलिए आप ये बिजनेस कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो टर्म्स कंडीशन है आपकी पार्टनरशिप की, आप ये बिजनेस शुरू करने से पहले बैठिए, अपनी टर्म्स पूरी डिसाइड करिए, डिटेल में उसको डॉक्यूमेंट करिए। अगर पार्टनरशिप में कर रहे हैं तो partnership deed बनाइए, एलएलपी में है तब भी वो एलएलपी जो डीड बनेगी वो, और अगर आप कंपनी में कर रहे हैं तो आप पहली बोर्ड मीटिंग में ही रेजोल्यूशन पास करके सब जो टर्म्स हैं आपस की, यानी किसको कोई रेम्यूनरेशन मिलेगा, कोई पार्टनर क्या काम करेगा, और साथ में जो आपके आर्टिकल्स में जो टर्म्स हैं उन सबको डिटेल में डिस्कस कीजिए और उनको डॉक्यूमेंट भी कर लीजिएगा। दोस्तों हमने देखा है और ये मेरा एक्सपीरियंस है कि कई बार क्या होता है कि जब दो दोस्त मिले या दो फैमिली मेंबर कोई मिले तो वो ये कहते हैं कि अगर हमें पार्टनरशिप में बिजनेस करना है तो वो अपने सीए को फ़ोन मिलाते हैं, हाँ, या उनका जो भी कंसल्टेंट है उसको फ़ोन लगाते हैं और कहते हैं कि सर ऐसा करिए, एक ज़रा partnership deed मुझे भेज दीजिए, हमें ये शुरू करना है, ये हमारी फर्म का नाम है, ये ये पार्टनर हैं। तो सीए साहब जो हैं या जो कंसल्टेंट है, जो भी उनके पास जो फॉर्मेट होता है या भी जो बेस्ट जो उनके पास जो उनके हिसाब से partnership deed में जो टर्म्स कंडीशन लिखी जाती हैं, जो नॉर्मल टर्म्स कंडीशंस हैं कि किसको कितना प्रॉफिट शेयरिंग मिलेगा, कौन बैंक अकाउंट चलाएगा, ये बेसिक बेसिक चीज़ें तो उस partnership deed में लिख देते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी स्पेसिफिक चीज़ें हैं जो हमें बैठ के पहले डिस्कस करके हमें अपने उन कंसल्टेंट को बताना चाहिए कि सर हमारी पार्टनरशिप की या जो हमारी कंपनी है उसमें हमारे आपस में जो डायरेक्टर्स हैं या पार्टनर्स हैं, हमने ये टर्म्स डिसाइड की है और हम इस हिसाब से अपना बिजनेस आगे चलाएंगे और बढ़ाएंगे। दोस्तों अगर हमने ये टर्म्स डिसाइड नहीं की शुरू में, हम आपस में एक दूसरे की शर्म में रह गए, तो यकीन मानिए कि एक ना एक दिन वो एक जो दिन है वो एक महीने बाद आ सकता है, एक साल बाद आ सकता है, पाँच साल बाद आ सकता है, लेकिन यकीन मानिए कि अगर आपकी टर्म्स कंडीशन प्रॉपर डॉक्यूमेंटेड नहीं है तो एक ना एक दिन वो डिस्प्यूट होना है। और वो फिर डिस्प्यूट अगर कोई सेटल हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो डिस्प्यूट ऐसा होगा कि उसका सेटलमेंट भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि कोई चीज़ अगर डॉक्यूमेंटेड नहीं है तो हर पार्टनर उसका अलग-अलग इंटरप्रिटेशन कर सकता है। दोस्तों, हमने देखा है कि दोस्ती में छोड़िए, आपस में भाई-भाई में या फिर फादर में या बेटे में, इनमें भी कभी ना कभी डिफरेंसेस आ जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर शायद पूरी चीज़ें टर्म्स कंडीशंस या जो बिजनेस की हैं, जो आपस की हैं, वो पूरी डॉक्यूमेंटेड नहीं होती। अगर कुछ मैं एग्जांपल की आपकी बात करूँ तो फोर्टिस के शिविंदर जी, मालविंदर जी, रिलायंस में अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी, रेमंड्स इंडस्ट्री में दोस्तों हमने देखा कि फादर सन में झगड़े हुए, यानी विजयपत सिंघानिया जी और गौतम सिंघानिया जी में डिफरेंसेस हुए। हमने देखा अपोलो टायर्स में ओंकार जी में और फिर उनके फादर रौनक सिंह जी में। ये ऐसे नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स है, मैं बहुत ज़्यादा नाम नहीं लेना चाहता। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और कहता हूँ कि हमको ये इसको ज़रूरी नहीं है कि हम इसको निगेटिव फॉर्मेट में ही देखें। दोस्तों हमें इसको निगेटिव फॉर्म में भी नहीं देखने की ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, क्योंकि अभी क्रेडिट सुइस की एक रिपोर्ट है, वो ये कहती है, उन्होंने रिपोर्ट एक बनाई है कि जो फैमिली ओन्ड बिजनेस हैं पूरे वर्ल्ड में, और उन्होंने ये कहा है उस रिपोर्ट में कि इंडिया में जो नंबर ऑफ कंपनीज हैं जो फैमिली ओन्ड है, लिस्टेड कंपनीज हैं, वो तीसरे नंबर पर हैं। यानी फैमिली ओन्ड कंपनीज इंडिया में पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इंडिया में है तीसरे नंबर पर। और एक बात उस रिपोर्ट में और कही गई कि जो फैमिली ओन्ड बिजनेस हैं उन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को ज़्यादा फ़ायदा करवाया है या उनकी जो प्रॉफिट्स हैं वो ज़्यादा हैं as compare to their competitors, जहां पर बिजनेस फैमिली ओन्ड नहीं है। दोस्तों तो बस मेरी आज की टिप आपको यही है कि जब भी आप पार्टनरशिप में बिजनेस करें तो प्लीज़ जो भी आपकी टर्म्स कंडीशंस हैं वो अपनी partnership deed, एलएलपी एग्रीमेंट या फिर जो कंपनी है उसमें जो रेजोल्यूशंस हैं उसमें बिल्कुल क्लियर क्लियर डिफाइन कर लें, और शायद तब आपकी जो ये पार्टनरशिप है मैं उम्मीद करता हूं कि एक लंबे समय तक चलेगी और आप सभी जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सबको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। दोस्तों ऐसी और बहुत सारे टिप्स देखने के लिए, जानने के लिए ये जो हमारी सीरीज है, जैसे मैंने आपको बताया था कि हमने ये शुरू किया है कि Tips for Successful Business, और ये हर हफ्ते ये तीन बार आएगा इस सीरीज में, यानी Monday, Wednesday और फिर Friday. और ये जो सीरीज हम अपलोड करेंगे इसकी वीडियो दोस्तों, ये रात को 10 बजे, क्योंकि आप अपना सब काम निपटा के फ्री होके आप आ जाइए, घर पर बैठिए आराम से, उसमें कुछ नोट करना है तो एक कॉपी पेन लेके नोट भी कर लीजिएगा। तो हम every Monday, Wednesday and Friday 10 बजे आप इंतजार कीजिए इस सीरीज का प्लीज, क्योंकि मैं आपको इन तीनों दिन अलग-अलग आपको एक टिप दूंगा आपके बिजनेस को सक्सेसफुली चलाने के लिए। तो दोस्तों एक काम आपको और करना है, ये आपको देखनी तो है ही वीडियो, और अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ आप इनकी जो टिप्स मैं आपको बताऊंगा उनको आप इंप्लीमेंट भी कर लीजिएगा। लेकिन आपके पास ये टिप्स लगातार जब तक ये हमारी सीरीज चले तब तक आपके पास आती रहे, उसके लिए प्लीज़ आप इस बेल को click कर दीजिएगा, ताकि अगर आप भूल भी जाएं तो मैं खुद आके आपको बताऊं एक नोटिफिकेशन के थ्रू कि भाई साहब भूलिए मत, देख लीजिएगा आज आपके लिए एक और टिप है जो शायद आपके किसी काम आ सकती है। और दोस्तों हाँ, जैसे मैं आपको हमेशा कहता हूं, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ में लाइक कर दीजिएगा इस MSME helpline YouTube channel को, जिसको प्रमोट किया है Chamber of Indian Micro Small and Medium Enterprises ने। तो दोस्तों आज के लिए इतना, मैं फिर आपके पास नेक्स्ट टिप लेकर बहुत जल्द जैसे शेड्यूल है उसके हिसाब से आ रहा हूं। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।